हाँ जी, राम राम जी, क्या हाल चाल आपके? उम्मीद करता हूँ आप और आपका परिवार ठीक ठाक होगा। दोस्तों, सीईटी के ऊपर या मैं ये कहूँ कि हरियाणा की सभी भर्तियों पर कोर्ट केस चल रहा है। आज सुनवाई थी और इम्पोर्टेंट केस थे जो कि हरियाणा की सभी भर्तियों से रिलेट करते हैं। तो अब कौन सी भर्ती का क्या होगा, ग्रुप छप्पन सत्तावन का क्या होगा, हरियाणा पुलिस की भर्ती का क्या होगा, कब फिजिकल होंगे, ग्रुप डी पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, टीजीटी का रिजल्ट कब आएगा, तो एक एक करके हम बात करेंगे। सबसे पहले तो बताना चाहूँगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा यदि आपको आगे भी सही समय पर सही जानकारी चाहिए है। नई नई भर्तियां बहुत सारी आई हुई हैं जिसकी मैंने वीडियो डाल रखी है ऑलरेडी चैनल के ऊपर, आप डिटेल वीडियो चैनल के ऊपर जाके देख सकते हैं। और आगे भी बहुत सारी भर्तियां आएंगी तो आपको वीडियो के माध्यम से बता दिया जाएगा। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को ऑन करके रखा होगा तो आपको उसकी अपडेट मिल जाएगी, उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो दोस्तों बात कर लेते हैं कि कौन सी भर्तियां क्या होगा। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं ग्रुप डी की भर्ती की। तो ग्रुप डी में कुछ बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है, कुछ बच्चों ने नहीं किया है और कुछ का रिजल्ट ही होल्ड कर दिया था, कुछ सीट पे रिजल्ट ही होल्ड कर दिया था। तो जितनी सीट बची हुई है उनका रिजल्ट अभी नहीं आएगा जब तक पांच नंबर वाले केस का फैसला जो इन्होंने सुरक्षित रखा है, रिजर्व रखा है। अभी पांच नंबर हटे हैं या बचे हैं किसी को नहीं पता। अभी केवल जज साहब के मन में चल रहा है कि क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या करेंगे, क्या नहीं करेंगे। फिलहाल पांच नंबर का जो फैसला आना है वो रिजर्व रखा हुआ है, ठीक है। तो ये तो संभावना है कि ऐसा हो सकता है, कुछ लोगों ने कन्फर्म मान रखा है कि हटेंगे ही, कुछ लोगों ने मान रखा कि ये कहीं नहीं जानेंगे। तो ये चीज़ें तो भाई जब जज साहब फैसला सुनाएंगे, लिखेंगे, तभी पता चलेगा। तो ग्रुप डी का जो बचा हुआ रिजल्ट है, जब तक पांच नंबर वाला मामला फारिग नहीं हो जाता तब तक नहीं आएगा। रही बात क्या ग्रुप डी की भर्ती के ऊपर कोई आंच आ सकती है, तो ऐसी कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी ग्रुप डी भर्ती में। जिन्होंने ज्वाइन कर लिया है उनके लिए बता रहा हूं, जिन्होंने ज्वाइन कर लिया है उनके लिए बता रहा हूं। और जो बचा हुआ रिजल्ट है, जो पांच नंबर से इफेक्ट करता होगा, वो रिजल्ट भाई हो सकता है उसमें बच्चे नए जो बच्चे हैं वो शामिल हो जाए, ठीक है। ज्यादा बच्चों के आने के चांसेस है यहाँ पे, या कट ऑफ और जाने के चांसेस रहेंगे यदि पांच नंबर हटते हैं तो, ठीक है जी। उसके बाद में दोस्तों तो ग्रुप डी में जिन्होंने ज्वाइन कर लिया है टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। उसके बाद में हम बात कर लेते हैं ग्रुप छप्पन और सत्तावन की। छप्पन का पेपर हुआ था दोस्तों, इसके अंदर इकतालीस परसेंट रिपीट हुए थे।
तो इकतालीस परसेंट रिपीट वाला मामला है, वो अभी आगे और सुना जाएगा, उसकी सुनवाई आगे और होगी। और शायद जुलाई की डेट दे दी है, लंबा खींच गया है छप्पन वाला, यानी कि छप्पन कैंसिल होगा या नहीं होगा, इसके लिए आपको अभी और इंतजार करना पड़ेगा और इंतजार लंबा है, आपको ये पता है। मैं क्लियरली कई बार बता चुका हूं कि सारी की सारी भर्तियां विधानसभा के साथ कंप्लीट करी जाएगी, विधानसभा के समय में भर्तियों को भरा जाएगा, ऐसी संभावना है। ठीक है, तो छप्पन भी आपका हो गया भाई, अभी केस चल रहा है, केस क्लोज नहीं हुआ है और सुनवाई आगे अभी और होनी है इकतालीस परसेंट को लेकर। सत्तावन के ऊपर भी जो फैसला है वो सुरक्षित रखा हुआ है, रिजर्व रखा हुआ है, इसको क्या करना है क्या नहीं करना, सेफ है या नहीं है। यदि पांच नंबर का कोई लेना देना नहीं हुआ तो सत्तावन सेफ है, यदि पांच नंबर का पांच नंबर हटे तो सत्तावन में दिक्कत आ सकती है। ठीक है, तो दिक्कत आ सकती है, अदरवाइज नहीं आएगी। पांच नंबर हटे तो दिक्कत आएगी सत्तावन में, अदरवाइज नहीं आएगी। ठीक है, इसके बाद में हरियाणा पुलिस की भर्ती की बात कर लेते हैं। तो हरियाणा पुलिस की भर्ती में भी दोस्तों आपको पता है कि वैकेंसी का कुछ गुणा लोगों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा और ये गुणा वाला फार्मूला सही है या गलत है, अभी मामला कोर्ट में है और फैसला सुरक्षित है। जब तक वो फैसला नहीं आएगा तब तक हरियाणा पुलिस की भर्ती का फिजिकल स्टार्ट नहीं होगा, क्योंकि पांच नंबर का लेना देना यहाँ पर भी है, चार गुणा का फार्मूला लेना देना यहाँ पर भी है। तो आपको अभी इंतजार करना पड़ेगा जब तक फैसला नहीं आ जाता, फैसला सुनाया नहीं जाता है। उसके बाद बात आती है टीजीटी भर्ती की दोस्तों। तो टीजीटी का रिजल्ट भी पांच नंबर वाला मामला है, उसी मामले के कारण रुका हुआ था, उसी मामले के कारण सटे था। अब सारे के सारी चीजें फारिग हो गई है, सुनवाई हो चुकी है पांच नंबर को लेकर, या टीजीटी के ऊपर जितने भी केस थे वो सारे फारिग हो गए हैं। अब केवल फैसला सुनाना बाकी है। जब फैसला आ जाएगा, जिस दिन फैसला सुना दिया जाएगा, हो सकता है उससे अगले दिन आपका रिजल्ट घोषित कर दिया जाए। ठीक है, यानी कि मुख्यतः सारी की सारी चीजें अब जो फैसला रिजर्व है उसके ऊपर डिपेंड करती है, एक्सेप्ट छप्पन सत्तावन छप्पन। ठीक है जी, ग्रुप छप्पन, इसका मामला अभी आगे सुनवाई होनी है। बाकी का मामला क्या है, सारा का सारा फैसला जो रिजर्व रखा है उसके ऊपर डिपेंड करता है, वो फैसला क्या आएगा, किस दिन आएगा, उस दिन के बाद ही प्रोसेस आगे बढ़ेगा। ठीक है, तो ये कुछ अपडेट थी। मेरे पास बार बार मैसेज आ रहे थे और मैं भी कोई नया प्रोजेक्ट में व्यस्त हूँ, किसी नए प्रोजेक्ट में थोड़ा सा उसके अंदर ही लगा रहता हूँ पूरा का पूरा दिन, और मैंने आपको शायद एक बार जिक्र भी किया था कि हम पार्ट टाइम का कुछ ऐसा प्लान कर रहे हैं, तो उस प्रोजेक्ट के अंदर मैं बिजी हूँ। यदि आप भी पार्ट टाइम काम या टास्क बेस्ड काम करना चाहते हैं, घर बैठे ही आप अपनी लाइब्रेरी का खर्चा या मोबाइल का खर्चा निकालना चाहते हैं, तो बहुत जल्दी हम ये स्टार्ट करने वाले हैं। और आप बस थोड़ी सी दुआ दीजिए दीजिएगा कि हम बहुत अच्छा कर पाएँ उसमें, ठीक है। तो आप मेरे पास मैसेज कर सकते हैं, अपना नाम, अपनी क्वालिफिकेशन, आपका एड्रेस की मैं ताऊ जी यहाँ पे इतना पढ़ा हुआ हूँ, मेरा नाम ये है और मैं भी पार्ट टाइम वाले काम के इच्छुक हूँ। तो जैसे ही वो हम स्टार्ट करेंगे तो आपके पास भी पर्सनली मैसेज कर दिया जाएगा। तो धन्यवाद। वीडियो कैसी लगी है, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी है, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों।